क्लास 10, कक्षा 10 के लिए जो हिंदी का पेपर ए, जिनके पास ए यानि की किर्तिका और छितिज वाली बुक होती है, उन बच्चों के पेपर में 10 में 2021 को, किस टाइप का पेपर होगा, क्या क्या होगा, कितने मार्किंग होगे, एक काफी बहतरीन आइडिया इस वीडियो में देने की मैं कोसिस करूँगा, तो अगर सबसे बहले मैं बात करूँगा, आपका जो पेपर होगा, 10 मही बाला, हिंदी का पेपर, ये दो भागों में बटा होगा, पहले भाग का नाम ए लिखा होगा, और दूसरे भाग का नाम बै लिखा होगा, यानि ए और बै, दो भाग हुँगे ए की बात करें तो total इसमें 9 question होँगे और अगर बै की बात करें तो total इसमें 8 question होंगे यानि कि aja आपके पास 17 questions total होंगे ये आपका एक general आपका एक general वह होना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि आपका जो पेपर है, वो किस तरह से रहेगा, दो भागों में डिवाइड होगा, ए और बै में, टोटल क्येस्टन होगे 17, ए में होगा 9, बै में होगा 8, अब क्या-क्या होगा, वहाँ पर बात स्टार्ट करते हैं, अगर हम बात करते हैं, क्येस्टन नमबर 1 की, तो जो क्येस्टन इसमें 2 आपको गध्यांस दिया होगा, गध्यांस का मतलब कि गदे का अंस नहीं, गध्यांस का मतलब होगा, अगर simple language में बोलू, 2 unseen passage होंगे आपके पास, और 2 unseen passage का मतलब कि आपकी बुक से बाहर होगे वो passage, आपने पहली बार महाँ पे जिन्दिकी में देखे होंगे, ब आपको दो unseen passes देंगे हिंदी के, दो paragraph से देंगे आपको और उसमें से आपको केवल एक करना होगा और इसकी जो marking होगी वो होगी fight marks की और बिलकुल tension लेने की जरुवत नहीं है क्योंकि जो पांचों के पांचों question इसमें किये जाएंगे वो objective type होगे, आपको tick लगाना है केवल और बड़े आसान होगे, यानि कि पांच में से पांच नमबर पके हैं, पहली बात, यानि एक एक नमबर के पांच सवाल आईए, ठीक है पहले वाले question, इसमें दो रहेंगे, आप ध्यान रखना, दो unseen passage रहेंगे और आपने किसी एक को करना होगा, अगर बात करते हैं question number two की तो question number two में भी, दो unseen passage होगे, लेकिन वो दोनों के दोनों गध्यान्स नहीं होगे, वो होगे पध्यान्स, अब ये पध्यान्स क्या होता है, आप tension कुछ मतलो, ये पध्यान्स आप गलत वर्त में भी नतलो, पध्यान्स का मतलब है unseen poem जैसा passage, ठीक है, simple language में, unseen passage होगा वो भ unseen passage, इसमें से भी आपको एक करना होगा, केवल एक करना है, और इसकी भी वो ही कहानी है, कि ये five marks का होगा, और सही बताओ तो ये भी बच्चो वाला काम होगा, इसमें पाच objective type आप से question पूछे जाएंगे, उसके हर question के नीचे चार option लिखे होगे, और अगर आपको कुछ न नीचे आ रहा होगा, माल लिजिए वैसे तो ये unseen passage जैसे आते कि सबको आता ही है, लेकिन अगर फिर भी problem में चल रहे होगे, तो हर किसी का answer दूसरा option या तीसरा option होता है, mostly, तो इस तरह से भी आप टिक वहाँ पर लगाने की कोशिस करना नहीं, तो थोड़ा पढ़कल का ल पद्ध्यान सोंगे, यारी दो unseen poem जैसी होंगी, अब तीसरा question देख लोगी, तीसरा क्या होगी, अब तीसरे question में आपको इध्यान रखना है, इसमें grammar से related, जो हिंदी grammar होती है, जैसे की आपको वाक्य भेद, वो सारे मैं आपको समझा दूगा, और ये भी बता दूगा कि क to work की रुपांतरण, या जो आपके पास रेखांकित वाक्य का क्या भेद है, इस तरह के कुछ आपको या सरल वाक्य कोन सा है, ऐसे आड़े टेड़े मतलब वाक्य से related, आपको 5 question मिलेंगे, जिन मैंसे केवल आपको 4 करने होगी, यानि 5 मिलेंगे और आपने करना कितना होग उस में से किवल 4 करने, option type होगे, ये भी आप ध्यान रखना, यानि कि ये 4 number के हो जाएंगे, option type में, अगर हम बात करते हैं, question number 4 की, question number 4 में आपसे वाच्चे, वाच्चे से related 5 option type, optional type आपको जो है, उसके नीचे option दिये होगे, जैसे MCQ जो होते हैं, इस type में, आपको 5 वाच् और 10 माई के हिंदी के पेपर में, पूछे जाएंगे, बस आपने वासकर सर के तुक्के वाली वीडियो जो अब जस्ट आने वाली है, क्योंकि time हो चुका है, तो उस पे ध्यान देना है, वाच्चे आएंगे 5, और इस 5 में से आपको 4 वाच्चे करने होगे, 4 करने, एक एक 5 में, जैसा कि आपको पता है, पद परीचे, यहाँ पर भी वही रटी-रटाई कहानी चलेगी, हिंदी के पेपर में 100 में से 60 लाना, 80 में से 80 लाना, बहुत आसान काम होता है, बस आपको यह पता होना चाहिए, कि वही पेपर में आ क्या रहा है, आपने करना क्या है, पढ़ परीचे से related 5 आलतु-फालतु question किये जाएंगे, जिन में से आपने अपनी पसंद के 4 करने, यानि 5 वो देंगे, 4 आपने करने, तो एक तरह से यह भी 4 marks का है, एक एक नंबर के आपके इसमें question रहेंगे, optional रहेंगे, tick करना है, मालो वैसे तो ऐसा होता नहीं, मालो आप वहा बैटर वे होता है हिंदी में तो, अगर हम बात करेंगे question number 6 की, कि वह question number 6 में क्या आएगा, तो 6 में आप बस एक ही बात ध्यान रखो, रस, रस आएगा इसमें, वीर रस, पता नि डरपोक रस, पता नि कौन कौन से रस होते हैंगे, वो देख लेंगे हम, अराम से पढ़ ल इसमें से वो भी आपको 5 देंगे, कौन से देंगे, ये बता ना मेरी जिम्मेदारी है, मतलब किस टाइप के देंगे, और 4 करने उसमें से, यानि ये भी 4 marks का है, ऐसा होता है कि पेपर को आपने जरूर ध्यान रखना चाहिए, कि रस कौन से में आएगा, 6 नंबर पे, 6 नं नंबर पे, वाच्य आता है, 4 नंबर पे, वाच्य वेद आता है, तीसरे नंबर पे, unseen passage, poem वाला आता है, दूसरे नंबर पे, unseen passage, paragraph वाला आता है, पहले नंबर पे, ये बहुती बहतरी चीज होती है, इस चीज को समझ के रखना चाहिए, चली मैं आपको बताता हूँ कि question number 7 में क्या आएगा, 7 से आपकी जो किताब है, वहाँ से starting हो जाएगी, इसमें आपको एक scene passage देंगे, scene passage कौन से वाले lesson से आएगा, वो मैं बिल्कुल आपको clear बता दूँगा, मेरी एक वीडियो आने वाली है, जिसमें मैं आपको बताऊँगा, भासकर सर का तुक्का, उसको जरूर कर लेना, scene passage, यहाँ पर आपका ये book में से आता है, ठीक है, book में से जो आपकी book है ना, किर्तिका, किर्तिका में से आता है, ये number 7 में, एक passage होता है, इसमें भी वही बुरी कहानी है, 5 question देंगे, 5 करने, optional होंगे, टिक मारना है, ना भी पढ़ोगे, वैसे टिक मार सकत तो ये 5 marks का है, और इसके बाद जो question number आपके पास 8 है, question number 8 में आपको ये वहाँ पर 2 material से question देंगे, optional, एक एक number के, वो भी book से होंगे, किर्तिका से, book से, जो किर्तिका book है आपकी, वहाँ से आपको 2 question मिलेंगे, material से option में, बहुत हलके से बटिक मारना है, तो ये आपके 2 number के होगी, मतलब इस बार का paper मजे मजे में जाएगा, इस बार का paper में कोई ऐसा घबराने वाला factor नहीं नहीं लेगा, अगर question number 9 की बात करेंगे, तो 9 में हमारे पास जो दूसरी वाली book होती न, छितीज, छितीज वाली book है, उसमें से भी मैं बता दूँगा, कौन सा वाला poem इस के हिंदी की वीडियो, उसमें वो आप देख ले न, दो-तिन दिन आपको वेट ओर करना होगा, हमारे पास है यहाँ पर की भई, छितीज वाली book में से कौन सा आता है, एक poem सी आती है, वो मैं आपको बता दूँगा, और उसमें भी आपके five marks के optional type, यानि tick mark है, मैं कहूँ कि पूरी दुनिया tick mark है, ऐसा हाल हो गिया है, मतलब आपको pen चलाना नहीं, मतलब कि आप एक रुपे वाला pen खरीद लेना, वो पूरे बी-ए तक के paper तक वो ही चलेगा, आज कले paper में इतना कम लिखना होता है, चलिए आ देए, हमारे पास है number 10, number 10 में मैं फिर से बात दो question आएंगे marial marial से, लेकिन अब की बार book होगी कौन सी, चितीज, चितीज वाली book में से दो question पूछेंगे कापी marial से, और दो ही number के होंगे, और optional होंगे, और tick मानने, और कौन से होंगे, वो भासकर सर के वीडियो, जो आएगी भासकर सर का तुक्का, उस में से होंगे, अब आजएए आप question number 11 में, 11 में आप ध्यान रखिए कि आपके पास जो किताब है, किर्टिका वाली, किर्टिका वाली किताब में से आपके पास 4 question देंगे वो, 4 को आपने करना है दो दो number के, 4 question देंगे किर्टिका के, यानि थोड़े थोड़े long, 25-30 word में आपने इसका answer ल question number 12 में क्या आएगा, ठीक है, तो 12 में भी वोई कहानी है, कि आपके पास यहाँ पर 3 question आउंगे, 3 question आएंगे, और किस में से, वोई किर्टिका वाली किताब में से, लेकिन अब की बार मेरे भाई ये long होगे, 60-70 सब्दों में इसका answer देना होगा, 3-3 word के होगे ये, और total 6 ह question में से, तो चितिज वाली book में से, आपके पास कोई questions आएंगे, और उसमें से आपको 2 questions वहाँ पर करने होगे, 40-50 सब्दों में, इसमें आपको, चितिज नहीं किर्टिका से ही आएगा साइद, थोड़ा सा question number 13 में मैं confused होगी है, कोई बात में, किर्टिका में से ही आना चा आपको मैं बता दूँ का कौन सा आ सकता है, वैसे तो रात दिन एक ही चीज रटते रहो, कोरोना, कोरोना, हाई हाई कोरोना, बस आप समझ जाओ अगर हुस्यार हो, बाकी जो परवाले की मर्जी है, number 15, पर number 15 की अगर मैं बात करूँ, तो आपने इसमें एक letter लिखना होगा love letter कते ही नहीं आएगा, तो इसमें एक letter है, पर वो जो letter होगा न, वो ऐसे होगा जैसे छोटे भाई को कोरोना से बचने के उपाए, या बड़ी मम्मी को कोरोना से दूर रहने के उपाए, मतलब कुल मिला के उसमें कोरोना चाहे, ये वाला एक letter होगा, या फिर स्वासत अधिकारी को ये बताना है कि हमारे मोल ले में कोरोना कितना फैल विया, थोड़ा सा दवाई अवाई ठीके छिडग दो, ऐसा कुछ आलतु फालतु बखवास सा question आपको मिले, नमबर 16 में आपके पास यहाँ पर एक जो है न, वो आता है, विज्यापन, नमबर 16 में विज् हो गिया, उसके जनम दीवस में जो हम एक भावपूर संदेश लिखते हैं, कि जी आपको जनम दीन मुबारक को आप इतने साल और जी लें, ये सारा का सारा किस्सा कानी आपसे 20 सब्दों में वो लिखवाएंगे, जिसको हम पतानी उसे क्या कहते है, संदेश, वंदेश कहत आ सकते हूँ, ये तो हमने ये देख लिया कि हिंदी का पेपर में कौन से नंबर के क्या आता है, भाईयो देखो, कोई भी युद्धी स्टार्ट करने से पहले एक प्लानिंग बनानी बहुत जरूरी होती है, आपको ये पता होना चाहिए कि आपके हिंदी के पेपर में 17 न लिखना होगा, 100 सब्दों में, इस बार वो हाल चले गया, जो वो पुराना जमाना था कि 1,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00, दिखेगा तो एक मोटा बोटा आइडिया हमें मिल गिया है और अब क्या क्या आएगा वो अगली वीडियो में मैं आपको बताना सुरू करूँगा